राजिस्तान देशरी गंगा नगर तो देल दहला देन वाली बड़ी खबर सामने आई है जिते शम्छान काड़ विजे दफणाएगे बच्चेनिया लाशां एकक करके गैब हो रही है बच्चेनिया दफणाएगे लाशां विचो लागपाग 70 प्रतिशत गैब हो चुकी है प्रबंदक इसनों कुत्यां दा कारा दासरे है की ऐसारा मामला आओ दिखाउने है पूरी रिपोर्ट श्री गंगा नजल दे शम्षान का आड़ विजे दफणाएगे बच्चेन दिया लाशां एकक करके गैब हो रही है उन तक सैंक्रे बच्चेनिया लाशां गैब हो चुकी है कबर विजे दफणाएगे बच्चेनिया लाशा नहीं था खाली खड़िया तो इलावा होर कोछ नजम नहीं आ रहा खाली खड़िया दे नेड़े शिरावनिया बहुतना देस्वा दे ताजा निशान किसे तांत्रिक बाले शारा का रहा है इस गल्दा खुलासा उस वक्त ह होया जदो दो दन पहला दफनाई गी बच्ची दी लाश कबर दिचों गया पाई गी जदो परवार ने आसपास अलपन दी कोशिश की ती ता दफनाए गए लाग पाग सत्र प्रतिशत बच्चे नहीं आलाशां समुर की तवर्पे गया पन्या गया इसको तो यह आखरी व शाशा नूर्था पैरा दी पईया है उतर इस कटनाने स्थानक शेर नुवासिया नोवी जोड़ के राखे दता है हमें तो ऐसा लग रहा है कोई तंत्र मंत्र बड़ा कोई कारेकरम चल रहा है यहाँ और बच्चों को निकाल कर ले गए और यहाँ पर आग भी तपी भी मिली है यह कोई सद्र है कुट्टों को खाम नहीं है जो कुट्टों के ऊपर गेर रहे यह बात और कुट्टे इतनी 20-20 फुट की दिवारें और एंगले गेट इतने बड़े और कुट्टे ले जाए और चलो कुट्टे ले भी खा भी गे कोई हड्डियों के सब तो मिलेंगे यहा अगर यहां कुछ भी नहीं मिला है ऐसे लगते हैं इनकी कोई जो नहां के करम चारी है इनकी मिली बगत है बहुत तकड़ा मामला है जो मानना तसक्री कही मानना जाए मरे बच्चों का तो आज पर्सों की बात है और हमारे दोस्त है फ्रेंड मेरा मोनू तिरना जी उसकी ब पच्चे दख हुई है 70 परसंट पच्चे गायब कर दिए हैं यहां पर इतनी सारी पॉप्लिक के साथ देखे हैं कि किसी कुटे का कम किसी भी हालत में नहीं लग रहा क्योंकि सब जगा फावडे के निशान एक दो तीन लगातार उसकी चोटों के निशान दिख रहे हैं औ सामने जगा है तो सामने की स्थिती बहुत ही ज़्यादा खराब है और यह दो जगों पर यह तो कोई तांत्रिक वाला है या कुछ और है लेकिन यह कर नर्वक्षी भी हो सकते हैं जैसा यहां पर बात आ रही है यह देखने का विशय है और अभी सपी साब को भी कॉल किया ह और इसके बाद में तुरंट देखा जाएगा और जाच की जाएगी। विदी समझो भी होगा वह आपको बता रहा है